जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेरनियों, लाडो और लाडलियों। बहुत सारे बच्चे की अब कमेंट्स आ रहे हैं, जैसे ही उन्होंने एक नोटिस देखा है कुछ लोग उसके बारे में बहुत सारी जानकारी दे रहे हैं, स्पेशली ssc gd का जो नोटिस है 24,600 पोस्ट को लेकर। ठीक है, आपको मैं बता दूं, ये नोटिस देख के बहुत सारे बच्चे घबरा गए हैं कि 24,000 पोस्ट की आएगी या 56,000 पोस्ट की ये वैकेंसी रहने वाली है। पहली बात तो ये जो घबराए थे उनके लिए मैं पहले भी बनाया था कि आपको कोई मैटर नहीं करता कि 24,000 की वैकेंसी आए या 56,000 की, क्योंकि अभी पिछली जो वैकेंसी है वो आप सभी को पता है 25,271 पोस्ट की ये वैकेंसी है पिछली। ठीक है, तो जब इस पिछली वैकेंसी के लिए भी बच्चे कंपटीशन दिए हैं तो अगर 24,000 पोस्ट की वैकेंसी है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इसमें सत्यता क्या है मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, सत्यता यह है कि जो 24,600 पोस्ट की आपने वैकेंसी देखी है ये वाली, ये अभी जो वैकेंसी एसएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं आया, जबकि एक नोटिस आ गया और आपने मान लिया कि वो नोटिस सच्चा है या गलत है। ठीक है, बहुत सारे बच्चे इस चक्कर में है कि आंसर उसको सभी सही बता रहे हैं, नोटिस तो बिल्कुल 100% सही है, कोई गलत नहीं है। मैं आपको बता दूं वो नोटिस जो है वो पोस्ट के लिए है, यानी किस डिपार्टमेंट में कितनी पोस्ट की रिक्वायर्ड है। अब उससे क्या क्या हो सकता है मैं आपको बताता हूं। जैसे पिछली बार क्या हुआ था, सीआरपीएफ में पोस्ट की जो रिक्वायरमेंट दिखाई थी लगभग 29,000 की दिखाई थी, जबकि पोस्ट ऑफ वैकेंसी सीआरपीएफ की जीरो आई थी। एनआईए में 2200 के आसपास की पोस्ट वैकेंसी दिखा रखी थी, उसकी पोस्ट भी जीरो आई थी। यानी जो अभी आप वो नोटिफिकेशन देख रहे हो या जो नोटिस देख रहे हो उसका कोई मैटर नहीं है, उससे कोई मतलब नहीं है उसका। ठीक है, जरूरी नहीं कि इसमें जितनी, जैसे मान लो बीएसएफ ने अपनी रीच दी है कि हमको इतने पोस्ट चाहिए, जैसे उन्होंने बोला कि हमको 8,700 पोस्ट है हमारी खाली। ठीक है, वो डिपार्टमेंट को इंफॉर्मेशन देते हैं हर एक डिपार्टमेंट। ssc gd में जितने भी आप सभी को पता 8 डिपार्टमेंट आते हैं, कौन कौन से, NIA, SSF, CISF, CRPF, BSF, SSB, Assam rifle और आईटीबीपी। ये 8 जो डिपार्टमेंट है इन्होंने में सबने अपनी अपनी रिक्वायरमेंट दी है कि हमको इतनी पोस्ट की वैकेंसी है हमारे डिपार्टमेंट में। ठीक है, अब ये जो वैकेंसी दी है ना, ये वो वैकेंसी दी है जो खाली है इनके डिपार्टमेंट में, ध्यान रखना, वो रिक्वायर्ड नहीं भेजी है कि हमको नए पद कितने चाहिए। दूसरी बात, जैसे इन्होंने मान लो 8,000 दे दी, किसी ने 7,000 दे दी, किसी ने 10,000 दे दी, वो वैकेंसी नहीं होगी। गवर्नमेंट डिसाइड करेगी कि बीएसएफ को 8,000 जवानों की जरूरत है तो हम इनको 6,000 देंगे इस बार के लिए, 4,000 देंगे, 5,000 देंगे। जैसे पिछली बार सीआरपीएफ को रिक्वायरमेंट लगभग 29,000 जवानों की थी, उनकी पोस्ट जो खाली थी एक साल में रिटायरमेंट की वो भी लगभग 21,000 थी और उन्होंने 8,000 पोस्ट बता के बताई थी, लेकिन उसको जीरो पोस्ट दी। ये सरकार डिसाइड करती है कि अंतिम समय में जब नोटिफिकेशन आता है तब कि कौन से डिपार्टमेंट को हमको कितने कितनी पोस्टें देनी है। तो लाडलो वो जो पोस्ट का भी आपके पास मार्का बिल्कुल गलत है, उसका कोई वैल्यू नहीं है। हाँ, पोस्ट तो वो सही है, नोटिफिकेशन सच्चा है, लेकिन उसका कोई वैल्यू नहीं है, उसका कोई मान नहीं है, ध्यान रखना, उसका कोई मान नहीं है। जब वैकेंसी आएगी तब डिसाइड होगा। अब उसमें सीआरपीएफ की जैसे पोस्ट दिखा रखी है जीरो, नियम होता है कि इन्होंने अगर पोस्ट की अपनी रिक्वायरमेंट डाल दी तो सीआरपीएफ भी अपनी रिक्वायरमेंट तुरंत ही डालता है। कोई डिपार्टमेंट ऐसा नहीं कोई आज अपडेट कर रहा है, कोई कल करेगा, कोई पचास हजार पचास दिन बाद में करेगा, कोई अगले साल करेगा, ऐसा थोड़ा ना होता है। एक साथ अपडेट आती है, उसमें सीआरपीएफ की वैकेंसी दिखा रखी है जीरो। ये सिर्फ बवंडर है, इसका कोई मतलब नहीं है। सीआरपीएफ पिछले साल वैकेंसी नहीं लिया, इस बार कम से कम सीआरपीएफ उनतीस हजार पोस्ट की वैकेंसी लेने वाला है। हो सकता है कि इसमें हजार दो हजार कम हो जाए, लेकिन सीआरपीएफ में इस बार काफी बड़ा आंकड़ा वैकेंसी का रहने वाला है। सीआर असम राइफल की भी इसमें जीरो दिखा रखी है, जबकि मैं आपको बताऊं असम राइफल मेन पैरामिलिट्री फोर्स है, इसकी वैकेंसी तो होनी ही होनी है, इसमें कोई संदेह नहीं है, इसकी भी वैकेंसी आनी है। तो आपने जो देखा है ना जो नोटिस, उसका कोई वैल्यू नहीं है, सारी की सारी फोर्सों में पोस्ट आएगी। पिछली बार एकमात्र ऐसा हुआ था कि सीआरपीएफ और एनआईए में पोस्ट नहीं आई थी। एनआईए एक छोटी फोर्स हो सकता है उसमें इस बार भी ना आए या आए नहीं, लेकिन सीआरपीएफ में इस बार वैकेंसी पक्की आएगी, वो भी बीस से पच्चीस हजार प्लस पदों की। तो मान के चलिए वैकेंसी पचास हजार से साठ हजार या साठ हजार से अस्सी हजार के मध्य वैकेंसी रहने वाली है। जिस प्रकार सभी पिछली बार साठ हजार की उम्मीद कर रहे थे, पच्चीस हजार वैकेंसी आई क्योंकि सीआरपीएफ की पोस्ट ही नहीं थी। तो गवर्नमेंट अंतिम समय में डिसाइड करती है, जबकि पहले इस प्रकार का जो सीआरपीएफ का नोटिस था ना, उसमें सीआरपीएफ ने उनतीस हजार सात सौ पोस्ट दिखाई थी, जबकि पोस्ट कितनी आई, जीरो। तो यानी इस नोटिस का कोई मान नहीं है, ठीक है, कोई वैल्यू नहीं है, उस पर मत जाइए बेटा। वैकेंसी कम से कम इस बार पचास हजार से प्लस रहेगी, हो सकता है छप्पन हजार, सत्तावन हजार, अट्ठावन हजार या साठ हजार से भी क्रॉस रहे, ठीक है। तो घबराइए मत, बहुत सारे बच्चे इसके लिए चिंतित हो गए हैं कि सर ये नोटिस बता रहे हैं, कोई बता रहा है बिल्कुल सही है सही है, अरे वो तो सही होगा लेकिन उसका कोई वैल्यू नहीं है। पिछले साल का, पिछले दो हज़ार इक्कीस वाली भर्ती का उठा लेना नोटिस, उसमें सीआरपीएफ की वैकेंसी उनतीस हजार के आसपास दिखा रखी है, जबकि ओरिजिनल नोटिफिकेशन में जीरो वैकेंसी आई थी सीआरपीएफ की। एनआईए की बाईस सौ दिखा रखी थी जबकि जीरो आई थी। तो ये कोई मैटर नहीं करता। अभी आपको उस नोटिस में क्या दिखा रहा है वो कोई डिपार्टमेंटली अंदर नोटिस है जो वायरल हो जाता है, ठीक है, उसका कोई वैल्यू नहीं है। क्लियर है बात? वैकेंसी काफी बड़ी रहने वाली है, बस आप तैयारी करिए। और अगर आपको तैयारी करनी है मेरे साथ तो रात आठ बजे लाइव क्लास रहती है मेरी, ssc gd का संपूर्ण टोटल पेपर कराता हूं मैं, आप उसमें जुट जाइए, लाड लो। जय हिंद, जय भारत।